फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे दो टाइप के पिज़्ज़ा, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। इसके लिए आपको बेस बनाने की भी ज़रूरत नहीं है, बेस हमने रेडी लिया है मार्केट से। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। पिज़्ज़ा बनाने के लिए एक बॉल में हम पनीर के थोड़े पीसेस लेंगे। अब हमें इन्हें मैरिनेट करना है। उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा Red chilli powder, थोड़ा सा Turmeric powder और थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर। एक चम्मच हम इसमें डालेंगे ऑयल, आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद इसे थोड़ी देर साइड पर रख दें। अभी आपको pizza sauce बनाना है। अगर आपके पास ये सॉस अवेलेबल है तो आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है, पर अगर आपके पास ये सॉस नहीं है तो आपके पास केचप होगा। तो एक बॉल में थोड़ा सा केचप ले, उसके अंदर 1 टेबलस्पून चॉप किया हुआ गार्लिक ले, थोड़ा सा oregano डालें, थोड़ा सा Red chilli flakes डालें, थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे नमक। अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। ये आपका pizza sauce बन के तैयार है। अगर आपके पास pizza sauce अवेलेबल नहीं है तो यही यूज़ करें। अब हमने जो पनीर को मैरिनेट करके रखा था उसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब हमने Ready pizza base है वो लिया है। ये सब जगह मार्केट में इजीली अवेलेबल होता है। उसके ऊपर हमने जो pizza sauce बना कर रखा है वो अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेंगे। फ्रेंड्स, एक बार ये ज़रूर ट्राई करना। एक चम्मच हम मायोनीज स्प्रेड करेंगे, इससे आपका पिज़्ज़ा का फ्लेवर एकदम क्रीमी आएगा और बहुत ही टेस्टी लगेगा। अब इसके ऊपर आप अपनी चॉइस के टॉपिंग्स लगाएं। मैंने इसमें onion, red bell pepper, yellow bell pepper, capsicum और कॉर्न यूज़ किया है। आप इसमें ऑनियन, टमाटो, कैप्सिकम कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। इन सब चीज़ों को बारी बारी इस तरह से आपको बेस के ऊपर रखना है। एक बार ये पिज़्ज़ा बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको मार्केट के पिज़्ज़ा जैसा ही टेस्ट आएगा और आप बाहर से पिज़्ज़ा लाना ही भूल जाएंगे। बहुत ही टेस्टी बनता है। इसके ऊपर थोड़ा सा oregano स्प्रिंकल करें, उसके बाद थोड़े से Chilli flakes sprinkle करें। आपको जितना तीखा पसंद हो उस हिसाब से Chilli flakes यूज़ करें। अब हम इसके ऊपर डालेंगे मोज़रेला चीज़। मार्केट में रेगुलर प्रोसेस चीज़ मिलता है और मोज़रेला चीज़ मिलता है, जिसको पिज़्ज़ा चीज़ भी बोलते हैं, वही यूज़ करें। इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब लास्ट में थोड़ा सा oregano और Chilli flakes और स्प्रिंकल करें, इससे पिज़्ज़ा देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा। अब इस वाले पिज़्ज़ा को हम साइड पर रख देंगे और हम दूसरी टाइप का पिज़्ज़ा बनाएंगे। इस वाले पिज़्ज़ा में भी आपको सेम प्रोसेस रिपीट करना है। पहले pizza sauce लगाना है, उसके ऊपर मायोनीज लगाना है।
Mayonnaise लगाने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा चीज़ डालें, क्योंकि इसमें हम पनीर ऐड करेंगे तो ये थोड़ा ज़्यादा चीज़ी होगा तो अच्छा लगेगा। और सेम आपको अपनी चॉइस के इसमें वेजिस रखने हैं, आपको जो भी वेजिस अच्छे लगते हो आप इसमें ऐसे सेट कर दें। हम दो पिज़्ज़ा इसलिए बना रहे हैं ताकि एक मैं आपको गैस स्टोव पे बनाना सिखाऊंगी, एक ओवन में बनाना सिखाऊंगी, ताकि जिसके पास ओवन ना हो वो गैस स्टोव पे भी इतना डिलीशियस पिज़्ज़ा एंजॉय कर सके। अब टॉपिंग्स रखने के बाद इसके ऊपर थोड़े से Chilli flakes स्प्रिंकल करें, थोड़ा सा Oregano स्प्रिंकल करें। अब इसके ऊपर हम चीज़ डालेंगे। चीज़ अगर आपको ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा डाल सकते हो। लास्ट में हम इसके ऊपर पनीर के पीसेस रखेंगे जो हमने फ्राई करके रखे हैं। लास्ट में इसीलिए रखते हैं ताकि पिज़्ज़ा दिखने में अच्छा लगे। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा चीज़ डाल देंगे साइड्स पर।
लास्ट में इस पर थोड़ा सा Chilli flakes और Oregano स्प्रिंकल कर दे। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे, क्योंकि हमें एक पिज़्ज़ा कढ़ाई में बेक करना है। तो इस तरह से स्टैंड रखे, उसके ऊपर एक प्लेट रख दे। अब हमें इसके ऊपर पिज़्ज़ा को प्लेस करना है। पिज़्ज़ा को अच्छी तरह से प्लेस करने के बाद इसके ऊपर ढक्कन लगा दे और अगर ढक्कन में होल है तो आप उस होल को कवर कर दे। इसे 10-15 मिनट तक बेक होने दें और चेक करते रहें। मीनवाइल ओवन को प्री हीट कर दे और इसके अंदर हाई रैक के ऊपर आपको पिज़्ज़ा रखना है। स्पेशल फंक्शन में बनाइए या फिर इसको 220 डिग्री सेल्सियस पर 5 से 7 मिनट तक बेक होने दें। चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाए तो इसे ओवन में से बाहर निकाल लें। आप देख सकते हो कुछ इस तरह से आपके पिज़्ज़ा बन के रेडी होंगे। ये बहुत ही डिलीशियस लगते हैं, एक बार ज़रूर ट्राई करें। Thank you.